तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो swallowed Star के next in novel के एपिसोड नंबर 113 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लू फैंग को पैसे की ज़रूरत थी और फिर वो डिसाइड करता है कि वो अपने एक्स एटी वन ब्लैक शिप को बेच देगा और फिर इसके बाद वो गाओ सेंग से कांटेक्ट करता है और फिर वहीं पे लू फैंग उससे बात करता है और फिर लू फैंग बोलता है कि उसे पैसे की कमी है और अभी उसे पैसे की सख्त ज़रूरत है। तो गाओ सेंग कहता है कि मैं तुम्हें ये आराम से दे सकता हूँ, वो भी बिना किसी इंटरेस्ट के। अब कोई भी बिना इंटरेस्ट के किसी को पैसा नहीं देता, लेकिन अभी लू फैंग को भी समझ में आ जाता है कि गाओ सेंग उसका अच्छा दोस्त है। लेकिन लू फैंग कहता है कि मैं अपने ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एक्स एटी वन को बेचना चाहता हूँ। तो ये सुनकर गाओ सेंग हैरान हो जाता है और कहता है कि वो सिर्फ बहुत पुराना और रेयर भी है, उस जैसा मॉडल मिलना नामुमकिन है और अगर तुमने उसे बेच दिया तो वो फिर तुम्हें कभी नहीं मिल पाएगा। और गाओ सेंग उसे नहीं बेचने की सलाह देता है। तो लू फैंग कहता है कि मैं इसे सच में बेचना चाहता हूँ। तो गाओ सेंग कहता है कि अगर तुम चाहो तो मैं इस न्यूज़ को बाहर सबके सामने रख दूंगा और जो भी खरीदना चाहेगा वो इसे आराम से खरीद सकता है और तुम्हारा काम भी हो जाएगा। और जो लोग इस शिप के दीवाने होंगे वो उसे और भी ज़्यादा प्राइस पे खरीदना चाहेंगे और इससे तुम्हारा और भी ज़्यादा फायदा होगा। अब गाओ सेंग की पहचान बहुत थी, इसलिए लू फैंग ने उसे ऐसा कहा था। अब लू फैंग इसके लिए उसको शुक्रिया करता है कि तुमने मेरी मदद की और फिर फ़ोन कट हो जाता है। अब कॉल कटने के बाद थंडर गॉड लू फैंग से पूछते हैं कि अगर इसने कमीशन चार्ज किया तो, तो लू फैंग कहता है कि पर मेरे पास कोई और भी रास्ता नहीं था और मुझे नहीं लगता कि गाओ सेंग उस तरह का बंदा है। अब फिर 25 मिनट बाद ही लू फैंग के पास गाओ सेंग का फ़ोन आता है। अब उसके फ़ोन को देखकर लू फैंग बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और अब गाओ सेंग लू फैंग से कहता है कि सब चीज़ सेटल हो गई है, मैंने अपने भाई से बात की है, वो इसका highest price 12.8 billion black dragon dollars दे रहा है और ये अभी तक की सबसे ऊंची कीमत लगाई गई है। अब लू फैंग भी इसके लिए मान जाता है। अब गाओ सेंग उसको उसका नंबर देता है ताकि लू फैंग उससे बात करके बाकी सारी चीज़ों को सेटल कर सके। और फिर वो लोग अर्थ पे जाते हैं जहाँ पे वो उस सिल्वर ग्रे यूनिवर्स शिप को ले आते हैं ताकि वो अगली बार इसे ट्रैवल कर सके। और अब फिर 12 दिन बाद बाइलन स्टार के डॉकिंग बे को दिखाया जाता है जहाँ पर एक शिप आके लैंड करता है और वो शिप बहुत ही लग्जूरियस था और उस शिप में से केबिन का डोर खुलता है और उसमें से एक बंदा निकलता है जिसके पीछे दो स्टार लेवल एट के बॉडीगार्ड्स मौजूद थे। अब वो लोग वहाँ पे आते हैं तो उनका स्वागत किया जाता है और फिर वो आदमी इधर उधर देखता है और वो जब लू फैंग को देखता है तो वो लू फैंग के पास दौड़ते हुए जाता है ताकि उसे गले लगा सके। अब लू फैंग भी उसे गले लगा लेता है और वो दोनों एक दूसरे से बात करते हैं। अब वो बंदा आके कहता है कि वो कहाँ है और फिर लू फैंग उसके तरफ इशारा कर देता है। अब वो उस शिप के पास उड़कर चला जाता है और वो उस शिप को देखकर उसकी तारीफ करते हुए बोलता है कि ये तो प्योर एट्रियम मेटल की बनी हुई है और इस पे तो एक्स का निशान भी बना हुआ है और ऐसे तो बहुत ही रेयर शिप मौजूद है इस यूनिवर्स में। अब वो पूरे शिप को देखता है जो कि पूरे परफेक्ट कंडीशन में था और अब लू फैंग को गाओसेंग से यह पता चला था कि ये ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर का मेन प्लैनेट से आया है और इसकी बैकग्राउंड भी बहुत बड़ी है और उनकी फैमिली उस नालान फैमिली से बहुत बड़ी थी और उसका सामना वो आराम से कर सकती थी। अब इसके बाद वो यूथ लू फैंग को 12.8 बिलियन ट्रांसफ़र कर देता है और फिर ये सब डील होने के बाद लू फैंग अपने कस्टम सर्वाइवल बेसिस को बनाने में लग जाता है और फिर लू फैंग अपने सर्वाइवल बेसिस को चुनता है जो कि total 13.2 billion black dragon dollars के होते हैं। और यहाँ पे लू फैंग एक कंप्लेंट लेटर भी चार्ज करता है कि आपकी कंपनी का एक सेकेंड लेवल का बंदा जिसका नाम लिउ डी है, उसका एटीट्यूड बहुत ही बुरा है और उसने बिजनेस को एक्सेप्ट नहीं किया था और हमारे साथ बहुत बुरा सलूक किया था और उसे फायर कर देना चाहिए। अब ऐसा ही टाइम बीतता है, लू फैंग अभी पूरे तरीके से ट्रेनिंग में लगा हुआ था और कुछ ही समय में बबाता की इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए लू फैंग अपने हाईएस्ट एवोल्यूशन स्पीड में पहुंच जाता है। और अब ऐसे ही समय बीतता है और हमें दो हज़ार बासठ 24 दिसंबर को चाइना का सीन दिखाया जाता है और इस वक्त लू फैंग, होंग और थंडर गॉड अर्थ पे वापस आ जाते हैं और इन दिनों में उन्होंने अमेरिका में एक सर्वाइवल बेस बनाया था और सबसे ज़्यादा चाइना में थे और ऐसे ही कई और कंट्रीज में भी सर्वाइवल बेसिस को बनाया हुआ था और चाइना में सबसे मजबूत सर्वाइवल बेस बना था जो कि सी थ्री मेटल्स का था और बाकी सारे कंट्रीज में सी टू मेटल ग्रेड का बना हुआ था और चाइना में टोटल टेन मिलियन लोगों की कैपेसिटी के लिए बनाया गया था, वहीं बाकी के देशों में फाइव मिलियन लोगों के कैपेसिटी के लिए बनाया गया था। और यहाँ पे लू फैंग वॉर गॉड मीटिंग में आने को बोलता है और सारे बड़े लोगों को अनाउंस कर देता है। अब फिर से हमें समय बीतते हुए दिखाया जाता है और जितने भी लोग थे वो सारे सर्वाइवल बेसेस में जाने लगते हैं और उस सर्वाइवल बेसेस में सिर्फ फाइटर्स, डॉक्टर्स, साइंटिस्ट ऐसे ही महत्वपूर्ण व्यक्ति ही जा सकते थे, कोई भी नॉर्मल बंदा उसमें अलाउ नहीं था। अब लू फैंग भी वहां से जाके किसी और प्लैनेट पे जाता है जो कि अर्थ से पाँच दिन की दूरी पे ही था और उस प्लैनेट का नाम जेड रॉक स्टार था। वहाँ पे लू फैंग अपने बॉडी को इवॉल्व कराने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि जैसे ही वो स्टार लेवल पे पहुंचेगा वो अपने टीचर के बैंक अकाउंट को एक्सेस कर पाएगा और फिर वो अर्थ का लीडर होने के लिए अप्लाई कर सकता है। और अब फिर सीन चेंज कर हमें स्पेस में दिखाया जाता है, जहाँ पे वो दोनों Interstellar बैटलशिप अर्थ की ओर बढ़ रहे थे और यहाँ पे वो लोग उस सोलर सिस्टम में एंट्री ले चुके थे और उसका वर्कर अपने सीनियर को रिपोर्ट करता है कि हम उस प्लानेट से दो घंटे और 26 मिनट दूर है और वहाँ पहुँचने में हमें इतना वक्त लगेगा। और वो कहता है कि हाँ, मैं उस प्लानेट को साफ-साफ देख पा रहा हूँ। और वो फैमिली वहाँ तक पहुँच चुका था और अब आज दो हज़ार तिरसठ फरवरी ट्वेंटी फर्स्ट हो रहा था और अब फिर वहाँ के सर्वाइवल बेसिस में हमें अलार्म बजने लगती है और वहाँ के सारे एग्जिस्ट को बंद कर दिया जाता है और अभी सब फिर नर्वस होने लगते हैं। और अब फिर हमें सर्वाइवल बेस के ट्वेल्व लेवल को दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फैंग का फैमिली, थंडर गॉड का फैमिली और होंग का फैमिली रहता था। और यहाँ पे उन सब की आने की न्यूज़ सिर्फ अपर एचलॉन के ही पास थी, क्योंकि वो सबको बता के सब पूरी दुनिया को पैनिक नहीं करना चाहते थे। अब वहाँ पे लू फैंग ने मिंग वन और मिंग टू को भी छोड़ रखा था। और वहाँ पे सबको पता चल जाता है कि वो Interstellar फ्लीट मून के करीब आ चुका है और यहाँ पे सारे लोग चिंतित में थे और यहाँ कोई अपनी किस्मत को नहीं जानता था कि वहाँ उनके साथ क्या होने वाला है। और यहीं पे वो लोग इतने पावरफुल लोगों का सामना भी नहीं कर सकते थे और वो चाहकर भी उनके सामने कुछ नहीं कर सकते थे और उनकी सारी आशा लू फैंग से ही जुड़ी हुई थी। अब फिर सीन चेंज कर हमें होंग और थंडर गॉड को दिखाया जाता है, जो कि विला के बाहर समुद्र के किनारे खड़े थे और वो लोग सोच रहे थे कि क्या लू फैंग ब्रेक थ्रू कर पाएगा, क्या वो ये सब संभाल पाएगा। तो होंग कहता है कि अभी हमें उम्मीद नहीं हारनी चाहिए। और यहाँ पे हमें पता चलता है कि थंडर गॉड स्टार लेवल वन पे ब्रेक थ्रू कर चुका है। और अब फिर वो लू फैंग की ओर देखते हैं, जो कि अभी क्रॉस लेग करके बैठा हुआ था। और जब वो लोग उसे देखते हैं कि लू फैंग ने अपनी आंखें खोली हुई है, तो वो लोग सोचते हैं कि क्या लू फैंग ने ब्रेक थ्रू कर लिया है। और यहीं पे वो लोग उस रूम की ओर भागते हैं जहाँ पे लू फैंग था। लेकिन लू फैंग जब उन्हें आते हुए देखता है तो उनसे कहता है कि नहीं, मैंने ब्रेक थ्रू नहीं किया है, मैं बस एक मैसेज को रिसीव किया है जो कि अर्थ से आया हुआ है। अब ये सुनकर वो सब परेशान हो जाते हैं और कहने लगते हैं कि क्या, और वो लोग सोचते हैं कि कहीं कुछ हो तो नहीं गया। और फिर लू फैंग कहता है कि मुझे चेक करने दो। और इसके बाद लू फैंग वर्चुअल यूनिवर्स में एंटर हो जाता है। और अब फिर हमें उन्हीं Interstellar बैटलशिप को दिखाया जाता है जहां पर फोर हायर्स थे और वो लोग कहते हैं कि हम लोग फाइनली आ ही गए, दो सालों तक ट्रैवल करने के बाद हम इस प्लानिट पे आ ही चुके हैं। अब यहाँ पे वो ऑनलाइन नेटवर्क को डिस्कवर करते हैं और अपने एआई से उसे हैक करने लगते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि तीन महीने पहले हुए इंसिडेंट्स के बाद वहाँ की सारी इंपॉर्टेंट फुटेजेस और इंफॉर्मेशन मिटा दिए गए हैं और वो इसे ऑनलाइन एक्सेस नहीं कर सकते हैं। अब वो एआई भी धरती के सारे कंपोनेंट्स के बारे में पता लगा लेती है कि यहाँ पे कितने परसेंट क्या है और यहाँ पे वो फाइटर्स की भी जानकारी निकालने लगती है। और फिर यहाँ पे वो यूथ जिसका नाम बुल्ला था वो अपने प्राइवेट रूम में जाता है ताकि वो अपने टीचर से मिलके ये न्यूज़ दे सके। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि लूफंग, होंग और थंडर गॉड इस प्रॉब्लम का समाधान कैसे निकालते हैं। क्या अर्थ गुलाम बन के रह जाएगा या फिर लूफेंग उसे बचा लेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।